अस्सलामुअलैकुम friend, welcome back. It's me Huma Sahiba. How are you all? I hope you will be all fine. Friends, ये आप देख सकते हैं कि ये तकरीबन आठ दस साल की बेबी हैं, तो इनके जो है मैं आज हेयर कटिंग करने लगी हूँ। तो बहुत जल्द जो है इनकी आप नेक्स्ट वीडियो भी देखेंगे, तो वो सरप्राइज़ वीडियो होगी इंशाल्लाह। अभी जो इनके मैं कटिंग करने लगी हूँ वो स्टेप हेयर कटिंग है। आप देख सकते हैं कि इनके बाल बहुत ज़्यादा वेवी हैं, तो इस वजह से इनकी जो है स्टेप कटिंग होगी। step by step आपको डिटेल में दिखाया जाएगा कि किस तरह से इनकी कटिंग होगी। सबसे पहले इन बालों को अच्छे से जो है आप वेट कर लीजिए, क्योंकि ये बाल जो है जितने ज़्यादा आप गीले करेंगे तभी ये आपके कंट्रोल में आएंगे और ड्राई बाल जो है वो बिल्कुल कंट्रोल में नहीं आते। तो इसके लिए हम पार्टीशन कर लेंगे। फ्रंट के बाल जो है उनको हम आगे की तरफ सिक्योर कर देंगे और बैक साइड के जो बाल हैं हम उस पर वर्क करेंगे। तो ये आप देखें इस तरह से मैंने एयर टू एयर जो है इसकी पार्टीशन कर ली है और पार्टीशन करने के बाद जो है मैं इन सारे बालों को एक ही जगह पे जो है सिक्योर कर दूंगी, ठीक है, क्योंकि इसको हम बाद में जो है फ्रंट से जो हम कटिंग करेंगे, पहले स्टेप कट स्टेप में कटिंग करेंगे और उसके बाद जो है हम इसके layers जो हैं फ्रंट से बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि हम बैक से कैसे कटिंग करेंगे। तो आपने इस तरह से इन बालों को जब अच्छे से इसको गीला कर लेंगे ना तो ये काफ़ी हद तक जो है सीधे हो जाएंगे। जैसे कि ये बहुत ज़्यादा वेवी और रफ़ से हो रहे थे, इनके बाल जो हैं नीचे से बहुत ज़्यादा रफ़ हैं, तो इस वजह से ये कटिंग करवा रही हैं। तो ये देखिए हमें जो लेंथ चाहिए थी हम पहले उस लेंथ को स्ट्रेट जो है हम कट कर लेंगे। अब इसके बाद जो है हम बालों की पार्टीशन करेंगे और फिर उस पार्टीशन के हिसाब से जो है कटिंग करते जाएंगे, ठीक है। आपने अच्छे से कॉम कर लेना है, चेक कर लेना है कि कोई बाल छोटा बड़ा तो नहीं रह गया। अव्वल रह भी जाए तो कोई इशू नहीं है, वो हम कटिंग के दौरान जो है वो हमारा निकल जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए हमने इसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। और अब हम जो है अगर बाल बहुत शदीद घने हैं तो आप इसको पतले पतले layers भी ले सकते हैं, और अगर बाल थिन है तो आप जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं, उसको थिन थिन सेक्शन उठाएं, उसी हिसाब से आप इसकी कटिंग कर दें, ठीक है। तो मैंने ये सेंटर का लेयर लिया है और इसको हम जो है अभी आप देख सकते हैं कि इसको मैं ले गई हूँ 45 डिग्री पे, ठीक है। तो 45 डिग्री पे ला के जो है हम इसको अच्छे से कॉम करेंगे और थोड़ा सा बालों को खींच के रखेंगे, क्योंकि अगर हम खींचेंगे नहीं तो इसकी कटिंग जो है अच्छे से नहीं होगी, नहीं तो कोई बाल बीच में छोटा और कोई बड़ा रह जाएगा। तो हम इसको अच्छे से जो है खींच के जो है कट बालों को सीधा करेंगे और इस जगह पे ला के आप देखें गाइडलाइन को देखते हुए हम जो है इसको स्ट्रेट कट कर देंगे, ठीक है। एक कटिंग हम यहाँ पे करेंगे और अब जो सेकंड है हम इसको और ऊपर लेके जाएंगे। आप देखें यहाँ तक लाएंगे और यहाँ तक लाने के बाद हम इसकी जो है इसको भी गाइडलाइन को देखते हुए जो है इसको कट कर देंगे।
अब देख सकते हैं कि किस तरह से मैंने जो है इसको उठाया है, उसी तरह से आप बालों को स्ट्रेट जो है अच्छे से कॉम करके और ऊपर करके फिर आपने इसको कट कर देना, ठीक है। इसके बाद हम जो है साइड में हमने जो एक सेक्शन बड़ा सा छोड़ा था तो हम उसमें से भी टू पार्ट कर लेंगे, उसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे और यहाँ से जो है हम गाइडलाइन ले लेंगे ताकि हमारे बाल जो है एक जैसे जो है कट हो, ठीक है। तो उसके बाद जो है हम इसको अच्छे से कॉम करेंगे और आपने ये देखना है कि बाल जो है कर्ली हैं तो इसलिए हमें बहुत अच्छे से कॉम करनी पड़ेगी। और अच्छे से कॉम करने के बाद जो है हम इसको 45 पे रख के और हम जो है गाइडलाइन को देखते हुए इसकी कटिंग कर देंगे। देखें स्ट्रेट कटिंग कर लेना है, ठीक है। और अगेन जो हम सेकंड कटिंग करेंगे वो हम अच्छे से ऊपर लेके जाएंगे। इसको मैं तकरीबन आप देख सकते हैं कि इसको मैं सेवेंटी फाइव तक लेके गई हूँ, ठीक है। सेवेंटी फाइव एटी इतना लेके जाऊँगी और वहाँ पे कट कर दिया। उसके बाद अब फिर अगेन हमारे जो बाल थोड़े से इस साइड के रह गए हैं तो हम उसको आप देख सकते हैं कि बालों के अकॉर्डिंग ही मैं बालों को उठा रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मैंने इसको जस्ट पीछे रख के ही कट कर दिया है, नहीं, जिस तरफ बालों का रुख होगा हम उसी तरफ जो है खड़े होके उसकी कटिंग करेंगे, ठीक है। और यहाँ भी देखिए गाइडलाइन को देखते हुए मैंने इसको कट कर दिया है। अब हम इसको ऊपर लेके जाएंगे और अच्छे से कॉम करने के बाद इसको कट कर देंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स जो मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप जो है मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा और मुझे दुआओं में तो लाजमी आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। तो अब आप देखें कि अब मैं दूसरी तरफ आ गई हूँ। अब जो है इनकी इस साइड की जो कटिंग है, मुझे लग रहा है कि मैं एक साथ ये सारे बालों को उठा के कर सकती हूँ, तो मैं कर रही हूँ। अगर आपको ये मुश्किल लगे तो आप इसको जो है टू पार्ट्स में डिवाइड कर दें और उसके बाद आप इसकी कटिंग करें, ठीक है। क्योंकि मुझे इसका बहुत ज़्यादा तजर्बा है इसलिए मुझे कोई मुश्किल नहीं लगता है। लेकिन अगर आप बिगनर हैं तो आपको चाहिए कि आप बालों के जो है वो पतले पतले से सेक्शन लें और उसके बाद आप इसकी कटिंग करें, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आपको कोई कटिंग सीखनी हो या कुछ भी तो फिर आप मुझसे जो है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप क्या सीखना चाहते हैं। अब आप देखिए कि ये ऑलमोस्ट इनकी बैक साइड की कटिंग जो है डन है। अब हम फ्रंट की तरफ आते हैं, ठीक है।
तो Front के बालों को भी देखें, मैं अगेन जो है गीला कर कर रही हूँ क्योंकि ये सारे जो है ड्राई हो चुके हैं, तो इसलिए इनको अगेन मैंने गीला किया है ताकि मुझे जो है कटिंग करने में कोई मुश्किल ना हो, ठीक है। तो ये देखें बैक साइड हो गई है कट। अब हम आते हैं Front की तरफ। Front में हमने जो है Front के बालों को जो है टू सेक्शन में डिवाइड कर देना है और उसके बाद जो है हम हर सेक्शन के दो तीन पार्ट्स करके और उसकी कटिंग करेंगे, ठीक है। आप देखें कि मैंने जो है Front की लेंथ शुरू से कट नहीं की थी, इसलिए वो उतनी ही लेंथ है जो इनकी स्टार्ट में थी बालों की। तो अब जो है अब मैं इसको यहाँ से कटिंग स्टार्ट शुरू करूँगी, ठीक है। ये इनके मैं layers में कट, पहले मैं इनका जो है step cutting करूँगी और उसके बाद इसको Front में जो है layer कट करूँगी, ठीक है। तो यहाँ से मैंने बैक से जो है इनका जो है गाइडलाइन ले ली है, इसलिए मैंने उसकी लेंथ को वहीं तक रहने दिया है और गाइडलाइन के अकॉर्डिंग जो है मैंने 45 डिग्री पे जो है इसको कट कर दिया है, ठीक है। ये मैंने इसलिए बताया है कि अगर आपके पास गाइडलाइन पहले से हो और आपने इस तरह से कट नहीं किया हो तो आप यूँ भी कट कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से रख के अब जो बाकी के बाल हैं वो कट कर दिए हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये कटिंग अच्छे से समझ में आ गई होगी और आप जब खुद करने लगेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई मुश्किल, कोई परेशानी नहीं होगी। अगर फिर भी आपको कहीं से समझ में ना आए तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। मैं किसी वक्त लाइव भी बैठती हूँ, आप उस वक्त आके मुझसे पूछ सकते हैं। आपको मैंने दोनों टाइप से बता दिया है, आप चाहें तो पिछली गाइडलाइन के हिसाब से भी कट कर सकती हैं और चाहें तो इस तरह से जो है पहले कट कर लें और बाद में जो है वो बाकी सारे स्टेप्स जो है वो फॉलो कर लें, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने गाइडलाइन के अकॉर्डिंग जो है इसकी कटिंग जो है वो कर दी है। ऑलमोस्ट ये साइड भी डन होने वाली है। अब हम इसको करने के बाद दूसरी साइड की तरफ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये भी ड्राई हो चुके हैं बाल, तो हम इसको अच्छे से जो है अगेन वेट करके और फिर स्टार्ट लेते हैं। आप देख सकते हैं कि इनके बाल बहुत ज़्यादा उलझ गए हैं क्योंकि इनके वेवी बाल हैं, बहुत ज़्यादा कर्ली हैं। तो इसको मैं जो है पहले अच्छे से सुलझा के और उसके बाद इसकी कटिंग करूँगी, ठीक है।
देखिए, सबसे पहले मैंने इनकी लेंथ काट दी है और अब जो मैं है मैं इसको step by step इसकी कटिंग करूँगी। बैक से हम गाइडलाइन ले लेंगे और उसी के अकॉर्डिंग जो है इसको कट करेंगे। गाइडलाइन का ख्याल आपने ज़रूर रखना है। अगर आप गाइडलाइन का ख्याल नहीं रखेंगे तो आपके बाल जो है ठीक से कट नहीं होंगे, ऊपर नीचे कट हो जाएंगे। तो इसलिए आपने गाइडलाइन को लाजमी जो है साथ में लेना है। इस तरह से आप जब कटिंग करेंगे तो सारे बाल जो है अच्छे से मर्ज हो जाएंगे और बहुत अच्छी कटिंग होगी। इसको जस्ट मैं जो इसकी कटिंग है वो टू स्टेप्स में कर रही हूँ, ठीक है। एक मैंने फोर्टी फोर्टी फाइव पे रखा है और सेकंड मैंने सेवेंटी फाइव एटी पे रखा है। नाइन्टी डिग्री पे कट नहीं किया है क्योंकि बालों की बाल अगर लेंथ में और लंबे रखने होते तो फिर मैं शायद इसकी जो है नाइन्टी डिग्री पे भी ले जाती, लेकिन इनके बाल इतने शॉर्ट रखने थे, अगर मैं इसको नाइन्टी पे करती तो ऊपर से बहुत शॉर्ट हो जाते, तो इसलिए जो है इसको इस तरह से कटिंग की है। आप देखें कि इसको ज़्यादा ड्रायर करने की भी ज़रूरत नहीं है। आप जस्ट इनको, ये बाल ऐसे हैं कि आप इनको इसी तरह से जो है नेचुरली ड्राई होने दें तो ये बहुत ज़बरदस्त लगेंगे। फिर भी मैंने इसको आपको जो है लास्ट में जो दिखाऊंगी वो मैं ड्राई करके दिखाऊंगी। तो फ़िलहाल जो है हम फ्रंट के जो हैं layers अलग से करने लगे हैं ताकि इसकी लुक जो है और अच्छी हो जाए। तो यहाँ पे जो है मैं ये जो है इसको एक बार रीचेक करने लगी हूँ कि कोई बाल छोटा बड़ा तो बीच में नहीं है। तो जस्ट मैं एयर टू एयर पार्टीशन की है और उसके अलावा ऊपर से मैंने हाफ जो है बाल लिए हैं, तो इन सब की जो है मैं रीचेकिंग करने लगी हूँ। नीचे के बालों की मैंने पहले रीचेक कर लिया था, शायद वो वीडियो में नहीं आ सका है, तो वो मैंने रीचेक कर लिए थे। अब जो है अब मैं इसके क्राउन एरिया का जो है वो चेक करने लगी हूँ। तो जस्ट आपने क्राउन एरिया के बाल ही लेने हैं और उनको रीचेक करना है, ठीक है। तो इस तरह से लेने के बाद हम जो है रीचेक करेंगे कोई बाल इसमें छोटा बड़ा तो नहीं रह गया, तो उसको हम चेक करेंगे और साथ में कट कर देंगे, ठीक है, जो कोई बड़ा बाल हुआ तो। फ्रेंड्स, आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, आपको पसंद आती है या नहीं आती है, तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो ये देखें, ये मैंने सेक्शन जो है वो ऑलमोस्ट ले लिया है और इसको रीचेक करने लगी हूँ।
इन सारों को अच्छे से कॉम करना है। आपको पहले ही बताया है क्योंकि इनके वेवी बाल हैं तो इस इसलिए जो है हम इसको जो है बहुत खींच खींच के और अच्छे से जो है कॉम करेंगे। और फिर जो छोटे बड़े बाल होंगे उसको कट कर देंगे। कट करने के बाद जो हम नोचिंग ज़रूर करेंगे ताकि बालों में जो वॉल्यूम है वो और अच्छे से क्रिएट हो। तो इस तरह से करने के बाद ये देखें इनके जो बैक साइड के हैं बहुत अच्छे से जो है फुल कटिंग हो गई है। इसके बाद हम फ्रंट की तरफ आते हैं। अब ये जो फ्रंट के बाल हैं ना, इसको हम जस्ट थोड़ा सा चेक करके और इसको layers बनाएंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हम इसको अच्छे से कॉम करेंगे और जस्ट हमने जो फ्रंट के बाल हैं तकरीबन ढाई इंच के बाल हम लेंगे। एयर से एयर ही लेंगे, लेकिन हम जो इसकी डेप्थ लेंगे वो ढाई इंच की लेंगे और उस ढाई इंच को जो है हम थोड़ा सा कट करेंगे layers में, ठीक है। देखिए यहाँ से मैंने एक पार्ट ले लिया है और यहाँ से अब मैं दूसरा पार्ट ले लेती हूँ। ये इस तरह से हम इन बालों को ले लेंगे और उसके बाद इन सबको एक साथ लेके अच्छे से पहले कॉम करेंगे। ये देखें इसके बाद इनके जो नाक है ना, नाक की सीट पे कह सकते हैं, ठीक है, हम उसको गाइडलाइन के तौर पे यूज़ करेंगे। और यहाँ तक देखिए हमने रख के और इसको यहाँ से कट कर देंगे, ठीक है, इस तरह से। यूँ भी हम लेयर कट कर सकते हैं। layers जो कट करने के हैं बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन हमने यहाँ पे ये वाला मेथड यूज़ करना है। उसके बाद हम इसको 90 डिग्री पे रखेंगे और जो हमारी फ्रंट की गाइडलाइन आ रही है ना, ऊपर की आ रही है, हम उसके साथ जो है बैक को लाइटली से कट कर देंगे, ठीक है। इसी तरह से हम दूसरी तरफ से बाल लेंगे, उसको भी हम स्ट्रेट 90 डिग्री पे लेके आएंगे और यहाँ पे लाने के बाद हम फ्रंट के बालों को एज अ गाइडलाइन देखते हुए हम इसको कट कर देंगे। ये देखें बिल्कुल लाइटली सा कट होगा, इस तरह से कट कर देंगे, ठीक है। ये हमारी बहुत ही प्यारी जो है कटिंग जो है वो हो गई है। अब ये जिस तरह से चाहें अपने बालों को जो है रख सकती हैं, चाहे लेफ़्ट साइड से मांग निकालें, राइट से निकालें, सेंटर से निकालें, जहाँ भी निकालेंगी ये सेट हो जाएगा।
ये जो है ये इनका जो है गीले बालों का लुक है और अभी मैं आपको इसको ड्राई करके और फिर दिखाती हूँ कि क्या लुक आता है। ये देखिए इनका गीले बालों का लुक है। आप देख सकते हैं कि कटिंग बहुत ज़बरदस्त हुई है। जी फ्रेंड, ये इनका जो है ड्राई बालों के साथ फाइनल लुक है। आप देख सकते हैं कि बेबी बहुत प्यारी लग रही हैं, बहुत ही अच्छी कटिंग हुई है। अब इनके बाल जो है बहुत ज़्यादा थिक लग रहे हैं और ये खुश भी बहुत हैं ये कटिंग करवा के। तो ये देखिए आप, इसमें बहुत अच्छे से वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है। हाँ, इसको आप माधुरी कटिंग भी कह सकते हैं क्योंकि आपको पता है कि माधुरी की यही कट हुआ करता था, तो ये ऑलमोस्ट वही कटिंग है। ठीक है, अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर बताइएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching video. अल्लाह हाफिज़।
Yeah.